So I think आप लोग Poco X2 मिलना शुरू हो चुका होगा और आप लोग इसके लिए कुछ covers, tempered glass और काफी चीज़े ढूननी शुरू हो चुके होगे तो इस वीडियो में और ऐसी कुछ accessories दिखाऊँगा जो आपको Poco X2 लेने के बाद तुरंत ले लिनी चाहिए तो शुरूआत कर लेते हैं तो सबसे पहली जो accessory है वो हजी है इसका cover rinky के तरफ से मैंने order किया है मुझे ये बहुत पढ़िया लगता है brand काफी अच्छे covers बनाता है बहुत टाइम सी इसके covers उसकर रहा हूँ इस तरीकी कि आपको packaging में देहने हो मिलता है और best part इनका ये होता है कि ये transparent होते हैं तो आपके phone का look भी कही नहीं जाएगा अगर इस cover को आप compare करोगे box वाले cover से तो वो TPU cover देहने हो मिलता है जो थोड़ टाइम बाद आपको पीला हो जाएगा लेकिन ये आपको hard plastic देहने हो मिलता है तो जितना मरजी यूज कर रो ये कभी भी पीला नहीं पड़ेगा अगर आपको ये edge to edge tempered glass लगा लेते हैं जी हाँ जो बिलकुल edge से चिपका होगा तो आपको जो box में cover देहने हो मिलता है वो बिलकुल भी compatible नहीं है जैसी आप उसे लगाओगे तो आपका जो edge to edge tempered glass है क्योंकि इस तरीके का बिलकुछ बनाया गया है ये TPU case जो आपको ये bubbles पर यूज कर देगा लेकिन ये जो rinky case है lip होने के बाव जो जी हाँ सामने आपको lip देखने को मिलता है लेकिन बिलकुल edge to edge या कोई भी आप tempered glass लगा लीजे उसके साथ ही बिलकुल compatible है और cover के cutouts की बात की जाए तो वो भी बिलकुल perfect है आपको कोई भी अपनी type C cable लगाने में headphone jack लगाने में speaker cutouts बिलकुल perfect हैं कहीं पे भी आपको कोई भी issue देखने को नहीं मिलेगा इवन fingerprint cutout की बात की जाए तो वो भी बिलकुल सही है आगे इस थोड़ा सा उठा हुआ और पीछे से दबा हुआ जिससे क्या होगा कि आपके fingerprint को काफी असानी से आप use कर सकते हैं कभी भी आपको ये cover interfere नहीं करेगा इवन protection के मामलें भी ये cover बहुत अच्छा है आपके camera bump को बहुत अच्छी तरीके से hide करके रखता है इवन ये corner से उठा हुआ है जिससे जब भी ये cover या phone गिरेगा नीचे तो ये cover उसका shock absorb कर लेगा और आपके phone तक वो force नहीं पहुँचने देगा तो overall एक बहुत अच्छा cover है जियां functionality के साथ cover protection के साथ looks maintain रखता है link is in the description जहाँ जाके आप इसे ले सकते हैं and next जो accessory है वो आपके Poco X2 के लिए tempered glass जियां glazed ink की तरफ से मैंने order किया है काफी famous brand है बहुत बड़ी website है और काफी अच्छी packaging में जैसे आपको देखने हो मिलता है आपने ये tempered glass भेजते हैं जियां City तो पहले इसमें आपको box contents की बात की जाये तो आपको 3 contents देहने मिलते हैं जिया पहला है dust wipes, जिससे आप 1 wet wipe देहने मिलता है, dust wipe देहने मिलता है आपको रख देना है, बीच में से स्वाइप करेंगे, सारे बबल्स रिमूव हो जाएंगे, अगर थोड़े बहुत कई छोटे मोटे रह जाते हैं, तो वो यूज़ करने पर रिमूव हो जाएंगे, एंड इस टेंपर ग्लास को लगाते हैं, आपको इसकी प्रीमिन एसका पत आपको जीरो परसेंट यार कोई कंटेंट कटेगा, डिस्पले में टेंपर ग्लास की वज़से, एंड एज टू एज होने की वज़से यार यह जो है, आपके कैमरे के उपर भी आ जाते हैं, लेकिन मैं आपको बदा दू कि मैंने इससे पहले फोटो ली थी लगाने से, और बाद में भी फोटो ली हैं, और कहीं पे भी आपको एक परसेंट का भी कोई भी डिफरेंस खास देखने को नहीं मिलता, कहीं पे भी आपकी कोई भी क्वाल्टी डिग्रेट नहीं हुई है, इवन यह एज टू एज है, तो इस तरीके से काफी टेंपर ग्लास देखे हैं, जो सिर्फ edges चिपकती हैं, लेकिन मैं आपको बदा दूँ, यह जो tempered glass है, वह पूरा चिपकता है, इसकी वैसे यह कहीं पे भी आपका dust particle जिसके अंदर नहीं जाएंगे, इवन अगर मैं आपको sample देखा हूँ, तो मैं अपने POCO F1 पे बहुत टाइम से कह सकते हैं, आठ मही जहां जाके आप इस tempered glass को ले सकते हैं, जैसा कि यह जैरी अंकल ने बोला है कि यहर glass है, glass break भी होगा और उस पे scratches भी आएंगे, और आपको POCO F1 में जिहां पीछे glass देखने को मिलता है, glass back, तो अगली जो accessory है, वो इस चीज को protect करने के लिए है, जिहां skin देखने को मिलती है gadget shields की तरफ से सबसे premium skins बनाते हैं, जिहां जितनी वे ऐसे में दिखा रहा हूँ, वो सब premium NES पे ही है, तो अगर थोड़ा सा आपको costly देखने को मिल रही है, लेकिन premium NES में वो बहुत अची होगी, तो इससे apply करने के लिए जब से पहले जो आपको microfiber cloth दिया गया है, उससे अच अच्छी तरीकी से आपको साफ कर लेना है, और camera layout से आपको skin निगाल के, अच्छी तरीकी से आपको layout है, उसके साथ आपको attach करना है, और लगाते ही आपको जो नीचे वाला कागज है, उसे remove कीजिए, और आपको बस नीचे drag करना है, corners पे आपको swipe करना है, और ये skin आपकी लग जाएगी, लगाने के बाद आपको ये skin scratches से बचाएगी, जी हाँ, आपको fingerprint से बचाएगी, और even आपको अगर glass गिर जाता है आपका phone, तो उस glass को intact रखेगी ताकि वो पीछे से break ना हो, तो skins के बहुत ज़दा फैदे है, और अगर आपको 1% भी ये video कहीं पे भी accessories भी बहुत सारी लेके आँगा, इसके update के review भी बहुत सारे आएंगे, custom roams की reviews आएंगी, तो मतलब समझ लीजे, आपने अगर पोक वैस्टू लिया है, तो please ये इस चैनल को subscribe कर लेना, क्योंकि इस पर आपके लिए बहुत सारी वीडियो लेके आतार होगा, thanks for watching and love for all.